हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel I S Ansari में। और दोस्तों, यूपी scholarship शैक्षिक सत्र 2020-21 के लिए जो ऑनलाइन आवेदन है आज दिनांक 24 जुलाई 2020 से स्टार्ट होने जा रहे हैं। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि किस टाइप से और कहां से आप अपना scholarship जो फॉर्म है वो आसानी से फिल कर सकते हैं। सो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कॉलेज और यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम के साथ साथ UP SCHOLARSHIP से संबंधित लेटेस्ट न्यूज़ के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूँ, आज दिनांक 24 जुलाई 2020 से केवल और केवल नाइन्थ और यहाँ पर टेंथ क्लास के जो फॉर्म है वो ऑनलाइन फिल किए जाएंगे। यानी कि नाइन्थ और टेंथ क्लास के जो फॉर्म है वो आज 24 जुलाई से स्टार्ट होंगे। नाइन्थ और टेंथ के अलावा जितने भी अदर क्लास हैं, चाहे कि वो यूजी के क्लास हों, पीजी के क्लास हों, सेमेस्टर क्लास हों, डिप्लोमा क्लास हों, किसी भी टाइप का कोर्स आपका, तो उन सभी कोर्स के जो फॉर्म है नाइन्थ और टेंथ के अलावा जितने भी अदर कोर्स हैं उन सभी स्टूडेंट्स के जो फॉर्म हैं वो दिनांक 1 अगस्त 2020 से फिल होना स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, वो सभी स्टूडेंट्स अपने जो फॉर्म है 1 अगस्त से फिल करेंगे, लेकिन जो नाइन्थ और टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स हैं वो आज दिनांक 24 जुलाई से अपना जो फॉर्म है उसे UP SCHOLARSHIP की ऑफिशियल वेबसाइट से फिल कर सकते हैं। इस scholarship की जो वेबसाइट है आपने स्क्रीन पर देख सकते होंगे। इसके अलावा इस वेबसाइट की लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उपलब्ध करा दी गई है, वहां से भी आप इस वेबसाइट पर आसानी से विजिट कर सकते हैं। जैसे ही आप इस वेबसाइट पर आ जाते हैं, यहाँ पर आपको UP SCHOLARSHIP से संबंधित सभी लेटेस्ट न्यूज़ लगातार प्रोवाइड की जाती है। आप यहाँ पर देख सकते होंगे। यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलने वाला है स्टूडेंट का, इस ऑप्शन पर यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, एक यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का होगा, यहाँ पर आप देख सकते होंगे, दूसरा यहाँ पर लॉगिन का होगा। जो स्टूडेंट्स भी यहाँ पर सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना है सभी स्टूडेंट्स को, ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, लॉगिन करने के बाद आपको अपना जो फॉर्म है उसे फिल करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करेंगे। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस टाइप से ये पेज अभी जो ओपन होकर आ रहा है, यहाँ पर आप देख सकते होंगे कमिंग सून लिखा हुआ आ रहा है, process will be started soon लिखा हुआ आ रहा है, यानी कि अभी जो प्रोसेस है ये स्टार्ट नहीं हुई है। आज बहुत जल्द ही ये जो प्रोसेस है स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि जो पेज है ये ओपन होने लगेगा। उसके बाद यहाँ से आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा और जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं कैटेगरी वाइज आप अपना जो रजिस्ट्रेशन है उसे कर लीजिए। उसके बाद जो अभी मैंने यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाया था, ठीक है, जिसमें यहाँ पर लॉगिन करने का ऑप्शन आ रहा था, वहाँ से आप लॉगिन करके अपना जो फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर बैक चलते हैं होम पेज पर और उसके बाद मैं एक बार और आपको दिखा देता हूँ।
जब आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो उसके बाद यहाँ स्टूडेंट पर आपको दोबारा से क्लिक करना है। आप देख सकते होंगे यहाँ पर ये स्टूडेंट्स का जो ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक, तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दोबारा से मिल जाएंगे। उसके बाद नीचे लॉगिन वाले पर आपको क्लिक करना है और जब आप यहाँ लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको अपना जो फॉर्म है उसे आपको लॉगिन करना होगा। और यहाँ पर आप देख सकते होंगे अभी ये लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर जल्दी ही प्रक्रिया शुरू की जाएगी, यानी कि बहुत जल्दी ये प्रक्रिया स्टार्ट होने वाली है। आज दिनांक 24 जुलाई से ही आपके जो फॉर्म है वो ऑनलाइन फिल होना स्टार्ट हो जाएंगे। आप लगातार वेबसाइट पर विजिट करके इस चीज़ के बारे में जानकारी लेते रहिएगा। जैसे ही वेबसाइट ओपन हो जाती है, यानी कि फॉर्म आ जाते हैं, मैं आपको पूरा फॉर्म जो है वो फिल करके दिखा दूंगा कि किस टाइप से आपको अपना जो फॉर्म है बिना गलती किए हुए फिल करना है। जी हाँ दोस्तों, सभी स्टूडेंट्स को अपना जो फॉर्म है वो बिना गलती किए ही फिल करना है। यदि कोई मिस्टेक हो जाती है तो इसका जो खामियाजा है वो आपको ही बाद में भुगतना पड़ता है। कई सारे स्टूडेंट्स की जो छात्रवृत्ति है वो उनके फॉर्म में मिस्टेक होने की वजह से ही नहीं आ पाती है। तो पूरा फॉर्म मैं आपको यहाँ पर फिल करके दिखा दूंगा जैसे ही फॉर्म आते हैं। इसलिए अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर नई वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आपको समय पर मिलता रहे। और दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.